हेलो फ्रेंड वागत है आपका हमारी यूटुब चैनल पर मेरा नाम है अंकुश और आज हम इस वीडियो की मदद से एक नया कॉल प्रोग्रेशन का पैटन जो देखेंगे यह जो कॉल प्रोग्रेशन है वो मेजर स्केल में प्ले होगा मतलब मेजर जो सॉंग है ठीक है उसम जैसे कोड के साथ प्ले कर सकते हो जैसे मैंने आपको पहला कॉल प्रोग्रेशन बताया हुआ था one four और five का थीक है तो यह दूसरा कॉल प्रोग्रेशन है इस कॉल प्रोग्रेशन को अच्छे से समझने के लिए ये वीडियो में आप आखिरी तक बने रही है और वीडियो वाला कोर्स है, ओनलाइन प्रे रिकॉर्डिंग कोर्स है, उसके लिए आप हमारे वेबसाइट पर जा सकते हैं, कोर्स.PianoBajau.com उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन पर है, और हमारा जो अभी बुक लाउंच हुआ है, जो बुक है, जो बुक है, वो लिखा हुआ है, बहुत ही अच्छा बुक है, आप उसे पर्चेस करके असानी से सीख सकते हैं, तो उसका लिंक भी जो है नीचे डिस्क्रिप्शन पर दिया हुआ है, Amazon से आप उसे पर्चेस कर सकते हैं, तो फ्रेंग्स चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और चलते हैं अपने कीबोर्ड की तरफ फ्रेंग्स तो देखिए हम अपने अभी कीबोर्ड पर आ चुके हैं और अभी हम एक नए कॉल प्रोगेशन को देखेंगे जो कॉल प्रोगेशन है वो है फर्स्ट का मेजर शिक्स का माइनर फॉर्ट का मेजर और फिप्त का मेजर देखो वह समझा रहा हूं इससे पहले आप कॉर्ड फैमिली के जो वीडियो से मैंने पहले अप्लोड कि हुए को फैमिली एक बढ़ पढ़ ली जीए का कि हर इसकेल प होता है फर्स्ट जैसे इमेजर है ठीक है इमेजर कोई सौंग कर रहे है तो इमेजर सबसे पहले आपको इसकेल निकालना है क्या होता है इमेजर के इसकेल यह होता है इमेजर तो कॉर्ड प्रोगेशन कैसे अप्लाई करेंगे पहले इमेजर इक क्या हो जाएगा मेजर फर् 6 का minor 6 note कौन से है 1 2 3 4 5 6 6 मतलब C sharp C sharp का minor ठीक है इतना दूर play नहीं करेंगे हम लोग chord इधर ही left side में play करते हैं तो यह C sharp का minor ठीक है उसके पाद 4th का measure 4th कौन से है 1 2 3 4 A का measure 5th कौन से है B तो B का measure ठीक है तो यह chord progression में 4 चार जो है chord लगते हैं 1st measure 6th minor 4th measure और 5th measure ठीक है यह हो गया chord progression अब इसको अगर किसी song में आपको use करना है तो आप power chord से कर सकते हैं अगर आपको measure minor अच्छा हो गया है प्ले कर पाड़ है measure minor से तो आप power chord C से play करें power chord में क्या हो जाएगा यह C measure sorry यह E measure C sharp minor ठीक है यह यूज कर सकते हो यह वाला one two three third note भी use कर सकते हो पर आप ऐसे भी यूज कर सकते हो 3 sharp minor यह हो गया fourth मतलब A measure और B measure ठीक है इतने चार chord को आप E measure के किसी आपको पहले उसी को समझाता हूं आपको वह दूसरे song को जिसमें पूरे कोड फैमली के ही जो कोड लगे हुए है वाला song से चन्ना में रहे हैं वो किससे play हुए है C measure C measure scale यह कौन-कौन से chord यूज होंगे स्घाष्च के साथ मसा 1st का measure, C say, C puffs का Minor आएडर, Am 4th measure, half measure, 50th measure, G measure, कितने chord हुए चार chord यह 1st chord अगर पावर कॉर्ड में प्ले करें तो C मेजर, A माइनर, F मेजर और G मेजर ठीक है चार कॉर अब देखो वही वही ना यूस होता है पहले फर्स्ट कॉर्ड आएगा फिर 6 का माइनर कॉर्ड आएगा फिर 4 का मेजर फिर 5 का मेजर देखो फिर A माइनर फिर 4 का मेजर फिर 5 का मेजर ठीक है फिर लूक वाइज रिपीट हो जाएगा फिर से 1 का मेजर थिर 5 का मैनर से 1 फिर फिर 4 का मेजर भी 5 का मेजर फिर रिपीट है फिर रिपीट ठीक है, फिर रिपेट, ठीक है, फिर रिपेट, ठीक है, इधर बता तो, देको, जीक्त माइनर, फोर्थ का मेजर, फिब्द का मेजर, ठीक है, वही वही रिपेट होंगे, देखो वही वही, पहला का मेजर, सीज का माइनर, फोर्थ का मेजर, है, फिर बता है, यह होता है, इस ही कॉल्स प्रोफेशन, इस ही कॉल्स प्रोफेशन से, बाकी सभी जो कॉल्स, । सोंग आप कर सकते हैं जैसे देखो जानी सार नए का पुराना गाना था हम तुम ठीक है सासो को सासो में ढलने दो जरा यह वाला सॉंग ई मेजर से प्ले करेंगे उसको पॉन-पॉन से कोड आएंगे ई मेजर, C शाफ माइनर, A मेजर और B मेजर ठीक है पूरा ही चीज़ से प्ले हुआ है सॉंग एख वहल हूँ हुआ है यहां को क्यों कि काम्पोजिंग आयался हुआ है मतलब बाहर के जो है वही हूँ है तो वहां पर कर सकते हैं ऐसे यूज़ ठीक है यह यह इयर टर्निंग पर डिपेंड करते हैं लिस्निंग प्रेक्टिस अच्छे कीज़ें तो आप पहचान सकते हैं मतलब बाहर के कौन से कॉड्ड वहां भी यूज़ हो रहे हैं D यूज़ हुए D मेजर फिर A मेजर फिर F sharp minor भी यूज़ हुए है तो ऐसा 99% में chords प्रोग्रेशन के ही पूरे यूज़ होते हैं और 1% songs में ऐसे बाहर बाहर के भी यूज़ हो सकते हैं तो फ्रेंस यह रहा हाज के वीडियो आपको कैसा लगा कुछ सीखने को मिला या नहीं मिला हमें कमेंट्स में जरूर बताएं और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देएगा थैंक्यू